हाई गाईस, करंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अभिशेक शर्मा और इस वीडियो में हम 29 दिसंबर के सभी इंपोर्टेंट करंट अफेर्स कवर करेंगे, तो चलिए फिर करते हैं सुरुवात इस वीडियो सेशन की इंडोनेशिया और पेरू क्रमसा फीफा अंडर 17 और अंडर 20 विस्व कप की मेजबानी किस वर्स करेंगे, तो यह करेंगे फ्रेंट्स 2023 में और ऐसा इसलिए क्योंकि फीफा ने अंडर 17 और अंडर 20 वर्ड कप को 2023 तक के लिए पॉस्पॉन कर दिया है, फीफा यानि इंटरन अंडर 17 विमन्स वर्ड कप जो की सन 2021 में इंडिया में होना था, इसको भी कैंसल कर दिया है, अब इंडिया इस वर्ड कप को 2022 में होस्ट करेगी, साथी फ्रेंट्स कतर की कैपिटल दोहा, यह 2030 के एशियन गेम्स को होस्ट करेगी, और रियाद जो की साथी अरेबिया की वंडर इंटरनेशनल वर्ड कप, यह फ्रेंट्स इंडिया होस्ट करेगा, और इस वर्ड कप के लिए जो क्वालिफायर्स मैच खेले जाएंगे, यह खेले जाएंगे जिमबावे में, धर्म स्वातंत्र, धार्मिक स्वतंत्ता विधैक 2020 को किस राज्य मंत्री मंडल ने हा साल की सजा और कम से कम पचास सजा रूपे का जुर्माना भुगतना पड़ेगा, मध्यपरदेश के सिए में सिवरास सिंग चोहान, यहां की गवर्णर है आनंदी बेन पटेल, जो की एडिशनल चार्ज यहां पर समाल रही है, यह उत्तर परदेश की गवर्णर है, और मध स्टेटस ओफ लेपरड इन इंडिया 2018, यह रिपोर्ट जारी की गई जिसके तहएत भारत में 12,852 लेपरड है, तो फ्रेंट्स मध्यपरदेश इसमें सबसे टॉप पर है, यहां पर 3,421 लेपरड पाए गए हैं, और फ्रेंट्स 60 परतिशत की वृद्धी लेपरड की पर चिपेंपेंड को है मध्य पर्देश ने रोजगार सेतू सेत्व इसकी में लांच की है सारथी मध्यपरदेश गंओ ने एक मासक अनेग जिन्द्दकी इस पर लांच किया है, सार भी स्थे पर्जूडम और पर पेंड लांच किया है, यह सभी करेंट आफेर्स हमने अनुसंधान संगठन अपने चैत्रिय सेक्षणिक केंद्र को किस जगह इस्थापित करेगा तो यह इस्थापित होगा IIT-BHU इन वरानसी में और फ्रेंड्स इस केंद्र में इसरो की विभिन्न परियोजना उपर अनुसंधान होगा इसरो का हैटकार्टर से है बैंगलूरू में इसरो के चीफ है के सीवन इसरो से चुड़े अगर हम इंपोर्टेंट करंट अफेर्स की बात करें फिर फ्रेंड्स 17 दिसंबर को दूसरी सैटेलाइट CMS-01 इसको लॉंच किया गया ये एक कम्यूनिकेशन सैटेलाइट है और इसको PSLV C50 लॉंचर से भेजा गया है किस देश की योजना 2026 के अन्त तक चंद्रमा पर पहला परमानू रियक्टर इस्थापित करने की है तो फ्रेंड्स इस तरह की योजना है United States of America की और इसका ये टार्गेट है कि 2026 तक जब चंद्रमा पर पहला परमानू रियक्टर इस्थापित किया जाए तो वहां से कम से कम 10 किलो वाट की एनरजी जनरेट की जा सके दिल्ली मेट्रो की मेजेंटा लाइन पर भारत के पहले चालक रही ट्रेन परिचालन को किस ने हरीजंडी दिखाई है तो ये हरी जंडी दिखाई है नरेंदर मोधी जी ने और फ्रेंड्स जो ये चालक रही ट्रेन है ये मेजेंटा लाइन जो की जनकपुरी वैस्ट को बोटैनिकल गार्डन से कनेक्ट करती है इस लाइन पर चलाई गई है साथी फ्रेंड्स परधार मंत्री नरेंदर मोधी ने एरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर नेशनल कोमन मोबिलिटी कार्ड सर्विस इसको भी लॉंच किया है गीता जैनती 2020 में किस दिन मनाई गई तो फ्रेंड्स ये मनाई गई है 25 दिसंबर को और ये जैनती इसले इंपोर्टेंड भी है क्योंकि युनेसको की जो डिरेक्टर जनरल है और्डरे एजेलो इन्होंने भारत को इस जैनती पर विश भी किया है फ्रेंड्स जो ये जैनती है ये जरूई नहीं कि हर साल 25 दिसंबर को ही मने ये इसकी तिथी देखी जाती है हिंदू कलेंडर के इसाब से तो सुकल एकाथ सी जिस दिन पढ़ती है मार्क शीट्स महीने में उस दिन गीता जैनती मनाई जाती है तो ये जैनती इसले मनाई ज जाती है क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि कुरु छेत्र का जो रंड छेत्र है उसमें स्रीकृष्ण जी ने अर्जुन को जो उपदेश दिये थे वो इसी दिन से दिये थे साती फ्रेंड्स गर्रोंडेंट ऑफ हरियाना इंटरनेशनल गीता महुत्सव इसको भी मनाती है तो इस बार 17 दिसंबर से 25 दिसंबर तकी ये महुत्सव मनाये गया है तो आपके एकजाम में पुछा जा सकता है कि गीता महुत्सव किस राज्य में मनाये गया दशक के ICC ODI player और दशक के Cricketer के रूप में किसे नामित किया गया है यानि ICC ODI player of the decade and Cricketer of the decade किसे चुना गया है तो फ्रेंड्स ये चुना गया है भारते team के कप्तान विराट कोहली को ये जो पूरी ट्रॉफी का नाम है साथी फ्रेंट्स विराट कोली को जो दशक की टेस्ट टीम बनाई गई है उसका भी कप्तान बनाया गया है दिलाउंसेट प्लेनेटरी हेल्थ जनरल में प्रकाशित एक अध्यान के नुसार 2019 में कितने भारतियों की मोत वायू परदूशन के कारण हुई है तो फ्रेंट्स 1.7 मिलियन लोग ये वायू परदूशन के कारण इनकी मृत्य हुई है यह आप 17 लाग के आसपास कह सकते हैं और फ्रेंट्स इनमें जो सबसे ज़्यादा लंग डिजीज जो हुई है वो एर पॉलूशन के कारण हुई है मतलब सबसे बड़ी जो डिजीज एर पॉलूशन के कारण हुई है वो हुई है लंग डिजीज और फ्रेंट्स इस एर पॉलूशन के कारण जो भारत की जीडीपी है वो भी 1.4% तक घटी है दशक के ICC Spirit of Cricket Award का नाम किसे दिया गया है किसे नामित किया गया है तो फ्रेंट्स ये नामित किया गया है भारते टीम के पूर्व कप्तान MS दोनी को ICC Spirit of the Cricket Award और ये फ्रेंट्स इनको इसलिए दिया गया है क्योंकि नोटिंगम में एक टेस्ट मैच खेला गया था 2011 में जहां पर इंगलेंड के बल्ले बाच एयान बेल कुछ misunderstanding होने के कारण उन्होंने अपनी क्रेश छोड़ी हुई थी उन्होंने सोचा कि boundary पर बॉल चली गई है लेकिन ऐसा हुआ नहीं था उनको run out कर दिया गया है run out कर दिया गया था तो MS दोनी ने उनको वापस बुला लिया था इयान बेल को वापस बुला लिया था कि आप बल्ले बाजी कीजिए और हम भी इस तरह की बात नहीं मानते हैं यह आप से भूल हुई है तो इसलिए आप बल्ले बाजी कीजिए तो इस तरह की भावना MS दोनी ने दिखाई थी शरद अर्विंज बोबडे ने किस उच्च नियायले में इसेवा केंदर का उधगाटन किया है तो फ्रेंट्स यह किया है त्रिपुरा हाई कोर्ट में और इसेवा केंदर के तहत जो लिटिगेंट्स हैं वे फ्रेंट्स अपने केस स्टेटस के बारे में information अप्टेन कर सकते हैं साथी judgment और order की copy भी अप्टेन कर सकते हैं किसे ICC पुरुस test player of the decade award दिया गया है तो friends ये award दिया गया है आस्टेलिया के Steve Smith को ICC men's test player of the decade award Digibox जिसे हाल ही में नीती आयोग ने launch किया है ये क्या है तो friends ये एक cloud storage service है तो जिस तरह की Google अपनी storage service प्रवाइड कराती है इसी तरह से Digibox इसको नीती आयोग ने launch किया है और इसमें 20 GB की cloud storage बिलकुल free मिलेगी और पर मन्थ 30 रूपीज अगर आप पे करेंगे तो आपको 5 terabyte तक का जो storage है वो भी मिल सकेगा भारत की पहली lithium refinery किस राज्य में इस्थापित की जाएगी तो ये की जाएगी friends गुजरात में लिथियम और को process करके battery grade material यहाँ पर बनाया जाएगा और friends money current power limited यहाँ पर 1000 करोड रुपे इन्वेस्ट करेगी गुजरात से जुड़े अफेर्स की बात करें तो friends परदानमंत्री नरेंदर मोदी ने हाल ही में गोगा हजीरा रोपे ferry service यह गुजरात में launch की है हाल ही में साथी friends परदानमंत्री नरेंदर मोदी ने हाल ही में केवडिया और साबरमती रिवर फ्रेंट इसके बीच में भारत की पहली sea plane service भी launch की है साथी friends परदानमंत्री नरेंदर मोदी ने गुजरात में किसान सुर्योदय योजना किसानों के लिए launch की है और friends वर्ड का largest toy museum यह भी गुजरात में set up किया जाएगा अब देखते हैं friends आज के important one liners भारत नोसेना और इंडोनेशिया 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 इनोसेना के बीच भारत इंडोनेशिया कोडिनेटेट पैट्टोल यानि इंड इंडो कोर्पेट यह friends इसका हाल ही में 35 संस्क्रण आयोजित किया गया है रक्षामंत्री राजना सिंग ने एरचीफ मार्शल RKS बदोरिया को अस्त्र MK-1 मिसाइल परणाली सोपी है राज्यसबा सांसद RCP सिंग जनतादल युनाइटेट के राष्टे अध्यक्ष चुने गए है लद्दा के उंबा गाउं को पहली बार बिजली मिली है रक्षामंत्री राजना सिंग ने बॉर्डर सर्विलेंस सिस्टम यानी बॉस बॉस कह सकते हैं आप इसको जो की एक हर मोसम में इलेक्टोनिक निगरानी परणाली है इसको सेना प्रमुक जनरल M.M. नर्वने को सौप दिया है इस तरह से कोश्चन पुछा जा सकता है जो इससे पहले वाला है कि हाली में उंबा विलेज जिसको की पहली बार इलेक्ट्रिसिटी प्रवाइट कराई गई है ये किस राजिया यूनियन टेरेटरी में है तो इस तरह के कोश्चन मन सकते हैं और हम फिर सोचते रह जाते हैं कि ये कोश्चन कहां से आया होगा तो इस तरह के छोटे-छोटे कोश्चन काफी इम्पोर्टेंट होते हैं एक्जाम में कब क्या पूछ लिया जाए हमको नहीं मालूम तो इसलिए हम सभी तरह की ये कोश्चन साथ में पढ़ते जाएंगे अब देखते हैं प्रीविएस अ कोड़ाइ कनाल आर लोकेटेड इन विच स्टेट तमिलाडू वेरिज दा हैट्वार्टर्स ओफ न्यू डेवलोप्मेंट बैंक लोकेटेड संगाई अब देखते हैं आज के साइन्मेंट कोश्चेंस काफी interesting questions हैं यह आपने पहले पढ़े भी होंगे और यह वो question है जो कई बार exam में पूछे गए हैं यह सभी question मैंने एक question paper से उठाए हैं जो की उत्राखंड में question paper आया था वहां से मैंने यह लिए हैं तो अगर आप इन में से किसी एक का भी answer करते हैं तो यह भी आपके लिए काफी बड़ी बात है कि आपने उस question paper का एक question भी आपने जवाब दे दिया है तो देखते हैं विच विटामिनी इसेंशल फॉर ब्लड क्लोटिंग विच रिवर इस नोन एस शोरो ओफ चाइना ओन विच हील दराश्टपती भवन इस सिचुएट इन डेली Central Drug Research Institute is situated in which city which gas was responsible for the Bhopal gas tragedy तो friends इन 5 questions के answer आप comment box में अवस्य प्रवाइट कराएं जैसा कि मैंने का अगर आपको एक question भी आता है तो friends वो भी आपके लिए काफी अच्छी बात है काफी बड़ी उपलब दी है तो आप जिस भी question का answer आपको आता है comment box में उसको जरूर प्रवाइट कराएं और साथ में आप सभी current affairs funda को telegram पर भी join कर सकते हैं यहाँ पर regular video updates और current quizzes हम आप सभी के लिए डालते हैं साथी discussion group में आप किसी भी question का solution पा सकते हैं कई लोग friends comments ने पूछते हैं कि current affairs की pdf कहाँ पर मिलेगी तो friends हमारी website www.currentaffairsfunda.com यहाँ पर आप हमारे सभी current affairs की pdf एक या दो दिन बाद पा सकते हैं साथी friends यहाँ पर current affairs की playlist दी गई है इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ whatsapp and telegram पर share करें लाइक करें और comment करके बताएं कि यह video आपको कैसी लगी thank you guys